वेल्कम बैक्त में चानल तो आज की वीडियो में आप सब के साथ शेर करने जा रहे हूं एक ब्राइडल हैस्टाइल और परस्नली मुझे तो यह हैस्टाइल बहुत ही पसंद है और आप भी एक बार इस हैस्टाइल को ज़रूर ट्राइ कर देजिए क्योंकि यह हैस्टाइल आपको और भी सुन्दर बना देता है तो चलिए वीडियो को शुड़ करते हैं तो अगर आपने मेरे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लिजे और साइड में दिये हुए बेल आइकन को दबना फिल्कुल भी मन भूलिएगा और यह बिल्कु रिफयाल कर रहा हूं इंच्चिण कर रहा हूं है दोनों साइड एकष्टि मिल्कुLE सेक्शन ले लेजिए आप अज़े देखे आप मेरा बैक को में कम्प्रीट हो चका है अब भी मैं उसे नीटली सेट कर रहे है अब पुफ को नीटली सेट करने के पाद एक दू बार इस तरीके से ट्विस्ट कीजिए और तोड़ा सा अगे की तरब पुश कीजिए यह देखे कितना बड़ी ऐसा पुफ मिला है अमें अब उससे बॉबी पिन की सहायता से सेक्वर कर लेजिए मैं यहाँ पर दो बबी पिन यूज कर रहे हूँ अब आपको एक छोटा सा सेक्शन लेके इस तरीके से उसे सेट करके बबी पिन के ऊपर उसे सेक्वर करने ना है ताकि हमें एक अब मीट वाला फिनिशिंग में जाता है दोनों साइड ऐसे ही कर लेना है अब आपको आगे वाला सेक्शन लेके इस तरीके से ट्विस्ट करते जाना है यह स्टेप आप तोड़ा सा स्लोली केजिए ताकि हमें एक नीड फिनिशिंग मिल सके अब मेरा स्टेप को अच्छे तरीके से फॉलो केजिए अब जाता है कर दो कर दो कर दो कर दो अब मैं सारा बालों को लेके इस तरीके से ट्विस्ट करते हुए एक सिम्पल सा बन लगा रही हूं और बन को आप एक रबर बैंड से से क्यूर कर देजिए अब मैं इसे एक नेट लगा रहे हूं तके हमें एक नेट फिनिशन मिल सके हूं अब लास्ट में अपने हे स्टाल को और भी सुन्दर बनाने के लिए इस फ्लावर का यूज़ करती हूं तो फ्रेंट से दीके हमेरे प्यार असा वेडिके इस्टाल रवी है तो फ्रेंट से अगर आपको मेरी वीडियो पसंत आए तो प्लीज मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीज़े शेर कीज़े और कमेंट तो जरूर लिखे और मेरे चानल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी मत दोलेगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए की वाचिंग टेक खेर बाबाई